सभी विद्यार्थियों को नमस्कार। आज हम कक्षा बारह यूनिट थ्री में धारा का चुंबकीय प्रभाव और चुंबकत्व यूनिट को पढ़ेंगे। इस यूनिट को शुरू करने से पहले मैं रमेश प्रसाद बडोनी, लेक्चरर फिजिक्स, आपको धारा का चुंबकीय प्रभाव और चुंबकत्व के बारे में जो इस पाठ में विशेष रूप से जो संबोध सम्मिलित हैं उनके बारे में जानकारी देना चाहता हूँ। इस यूनिट का जो मुख्य अंग है उनमें सबसे पहले biot savort का नियम, फिर जो दूसरा है वो हम biot savort के नियम पर आधारित प्रश्न करेंगे, फिर एम्पियर का लूप लॉ पढ़ेंगे, साइक्लोट्रॉन के बारे में पढ़ेंगे, चुंबकीय बल के बारे में पढ़ेंगे। तो आओ हम शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपको कुछ जानकारियां अवश्य होनी चाहिए, जैसे कि हमने कक्षा 10 में भी आ, इस चैप्टर के बारे में आ, कुछ प्रारंभिक ज्ञान लिया था, आ, जैसे कि विद्युत धारा क्या होती है ये हमें पता होना चाहिए, चुंबकीय क्षेत्र किसे कहते हैं यानी मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है ये हमें पता होना चाहिए, ऑर्स्टेड का क्या एक्सपेरिमेंट था, उन्होंने चुंबकीय क्षेत्र को जानने के लिए या चुंबकीय बल को पहचानने के लिए जो एक्सपेरिमेंट किया था उसका भी हम यहाँ पर हल्का सा इनपुट आपको देंगे। तो इस चैप्टर में जो कुछ की पॉइंट्स हैं उनकी भी आपको जानकारी होनी चाहिए, यानी कि आपको ये जो विशेष पॉइंट्स हैं जो हम पहले से भी जानते हैं उनको आपको ध्यान रखना है, जैसे कि कूलाम का नियम। तो कूलाम का नियम क्या था? दो आवेशों के बीच आकर्षण या प्रतिकर्षण बल, दो आवेशों के बीच जो बल होता है वो उनके परिमाण की गुणनफल के समानुपाती और उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। यानी कि जो सेम चार्जेस होते हैं वो रिपेल करते हैं और जो विपरीत चार्ज होते हैं वो एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। इसी तरह से हमने स्टैटिक चार्ज यानी स्थैतिक आवेश क्या था उसको भी जाना था। यानी स्टैटिक चार्ज वो चार्ज होता है जो अपने सराउंडिंग में आ, कोई मोमेंटम पैदा नहीं करते, यानी कोई संवेग उनका नहीं होता। इसी तरह से मूविंग चार्ज यानी वो चार्ज जो अपने आसपास के परिवेश में स्थान बदलते रहते हैं, यानी डायनामिक कंडीशन में होते हैं। इसी तरह से हमने ये भी पढ़ा था कि विद्युत धारा प्रभाव क्या होता है। तो एक चालक में जो भी आवेश का फ्लो रेट होता है उसको हम विद्युत धारा प्रभाव कहते हैं। विद्युत क्षेत्र की रेखाएं यानी ये ऐसी वक्रीय रेखाएं होती हैं जिन पर हम कोई स्पर्श रेखा खींचते हैं तो वह वहां पर विद्युत क्षेत्र या चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बताता था।
इसी तरह से कंपास निडल क्या होती है, यानी कंपास निडल क्या होती है जो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन बताती है और जो ये बताती है कि किसी भी मैग्नेट को अगर हम ऊर्ध्वाधर दिशा में लटका दें तो उसका जो ठहराव होता है वो हमेशा उत्तर से दक्षिण दिशा की ओर होता है। और यह जो चुंबक का विशेष गुण होता है और कंपास निडल हमें विक्षोभ बताती है कि वो कितना डिफ्लेक्ट हो रहा है, कितना मैग्नेटिक फील्ड वहाँ पर चेंज हो रहा है, किस डायरेक्शन में हो रहा है। चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र यानी कि एक चुंबक के चारों ओर जो उसका प्रभाव होता है या कोई वहाँ पर मेटल या फेरोमैग्नेटिक मटेरियल जो फोर्स का अनुभव करते हैं उसको हम चुंबकीय बल कहते हैं और उसके आसपास जो सराउंडिंग होती है उस सराउंडिंग को हम चुंबकीय क्षेत्र कहते हैं। तो इस पाठ में हम जो सीखने वाले हैं, खास करके आज के जो चैप्टर है उस चैप्टर में हम सबसे पहले बात करेंगे कि गतिमान आवेश के कारण जो चुंबकीय क्षेत्र होता है उसका मान कितना होता है, यानी मूविंग चार्ज के कारण कितना जो मैग्नेटिक फील्ड है वो वहाँ पर पैदा होगा। तो to understand the concept of magnetic field produced by a moving charge. फिर हम बात करेंगे कि गतिमान आवेश के कारण चुंबकीय क्षेत्र की डायरेक्शन क्या होगी, यानी हम कोशिश करेंगे यहाँ पर जानने की कि क्या मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन होगी जब उसके सराउंडिंग में कोई मूविंग चार्ज होगा या जब किसी करंट कैरिंग कंडक्टर में आवेश फ्लो कर रहा होगा तो उस समय मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होगी, इसको जानेंगे। इसी तरह से हम फिर biot savart का जो लॉ है उसका डेरिवेशन करेंगे और फिर जानेंगे कि biot savort law किस तरह से जो है चुंबकशीलता और विद्युतशीलता में एक संबंध स्थापित करने में मदद करेगा। और हम फिर आखिर में पढ़ेंगे कि biot savort और कूलाम के नियम में क्या कंपैरिजन है, दोनों में हम कैसे कंपैरिजन करेंगे, यानी दोनों में क्या अंतर है उसको भी जानेंगे। तो सबसे पहले
कैसे जो है हम ये देखते हैं कि किसी कंडक्टर के रेजिस्टेंस पे आ, जो है चेंजेस आते हैं और प्रतिरोध के बदलने से किस तरह से फिजिकल क्वांटिटीज़ के बिहेवियर में चेंज होता है। इसी के आलोक में आज हम कंटिन्यू कर रहे हैं विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव पार्ट से। है जो लौह तथा लौह युक्त चीज़ों को अपनी ओर आकर्षित करता है, यानी यह उसकी एक ऐसी रिपल्सिव नेचर है, प्रॉपर्टी है, जिसके कारण वह किसी भी लौह पदार्थ यानी फेरोमैग्नेटिक मटेरियल को अपनी तरफ आकर्षित करता है या करने की कोशिश करता है। तो चुंबक के जो विशिष्ट गुण हैं उनमें प्रत्येक चुंबक के दो ध्रुव होते हैं, जैसे उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव।
समान ध्रुव हमेशा एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं, यानी सेम पोल हमेशा रिपेल करते हैं और अपोजिट पोल असमान ध्रुव एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। और यदि हम किसी मैग्नेट को, किसी को स्वतंत्रता पूर्वक लटका दें तो वह जो है हमेशा उत्तर दक्षिण दिशा में ठहरता है। या अब हम बात कर लेते हैं कि चुंबकीय क्षेत्र क्या है, चुंबकीय क्षेत्र किसे कहते हैं। तो जैसे कि हम जानते हैं चुंबक के चारों ओर का वह क्षेत्र जिसमें चुंबक के बल का संसूचन किया जाता है, यानी चुंबक के चारों ओर यदि कोई मटेरियल, कोई पदार्थ रखा जाए और वह चुंबकीय बल का या किसी बल का एहसास करता हो तो वह चुंबकीय बल होता है। यानी ऐसे चुंबकीय पदार्थ जो अपने आसपास कोई अट्रैक्शन फोर्स या रिपल्सिव फोर्स महसूस करते हैं तो वह एरिया जो है हमारा चुंबकीय क्षेत्र होता है। चुंबकीय क्षेत्र का जो मात्रक है वो टेस्ला है। अब यहीं पर हम कंटिन्यू करेंगे कि किसी भी चुंबकीय क्षेत्र को अगर हमें जानना है या उसको दर्शाना है या उसकी जांच करनी है कि चुंबकीय क्षेत्र कहाँ पर होगा, कितना होगा, तो यह जो प्रयोग है सबसे पहले ओर्स्टेड ने इसको समझाया था कि किस तरह से विद्युत धारा चुंबकीय क्षेत्र को उत्पन्न करती है। तो उन्होंने सबसे पहले एक एक्सपेरिमेंट के हिसाब से यहाँ पर ये समझाया था कि चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करने के लिए विद्युत धारा या आवेशों का प्रभाव जो है ज़रूरी है। तो जैसे कि मैं यहाँ पर आपको इस इंटरैक्टिव से दिखा रहा हूँ कि यहाँ पर ये की है, जैसे हम इसे क्लोज़ करते हैं तो इस सेल से करंट फ्लो करता है। तो उस समय यहाँ हम कहीं पर एक मैग्नेटिक निडल रखते हैं बीच में, तो ये मैग्नेटिक निडल में जो है ये मोमेंट आ रहा होता है, यानी विक्षेपण आ रहा होता है। तो जैसी करंट फ्लो करती है सर्किट में, वैसी जो है करंट के फ्लो होने पर ये मैग्नेटिक निडल का जो पोल है वो पॉजिटिव पोल हमेशा ये नॉर्थ पोल को घुमाने लग जाता है, यानी इसको अपोज करता है। तो ये टुवर्ड्स साउथ बैंड होता है। तो इस तरह से हमें पता चलता है कि अगर हम पोलैरिटी चेंज कर दें यहाँ पर, यानी नेगेटिव और पॉजिटिव को चेंज कर दें, तो ये जो कंपास निडल है इसकी पोलैरिटी भी चेंज हो जाएगी, यानी एस एन की जगह जाने की कोशिश करेगा और एन एस की तरफ आने की कोशिश करेगा। तो ये एक्सपेरिमेंट जो है ओर्स्टेड ने सबसे पहले समझाने की कोशिश की थी कि किस तरह से विद्युत धारा चुंबकीय क्षेत्र को उत्पन्न करती है। ऐसे हम इसको एक एग्जाम्पल से भी समझ सकते हैं कि अगर हम देखेंगे कि यहाँ पर हमने एक मैग्नेट लिया है और उसको हमने पास किया है एक कुंडली से और वहाँ पर हमने रोड पे एक कंपास निडल लगाई है, तो देखो जैसे ही मैग्नेट जो है इस कॉयल के या इस सोलेनॉइड के पास होकर आता है तो इसमें विक्षेपण होता है। तो ये दर्शाता है कि यहाँ पर जो है विद्युत धारा के कारण जो है चुंबकीय प्रभाव दिखता है। या आप ऐसा भी कह सकते हैं कि किसी मैग्नेटिक मटेरियल को कुंडली के पास लाने पर वहाँ पर जो डिफ्लेक्शन होता है वो ये बताता है कि यहाँ पर विद्युत धारा के कारण चुंबकीय प्रभाव हुआ है। तो चालक में प्रभावित होने वाली धारा चुंबकीय क्षेत्र के समानुपाती होती है और चालक से दूरी जो है वो चुंबकीय क्षेत्र के व्युत्क्रमानुपाती होती है। और अगर हम ये नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ा दें तो नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ाने पे जो है चुंबकीय क्षेत्र का मान बढ़ता है। तो जितने ज़्यादा नंबर ऑफ टर्न्स होंगे उतना ज़्यादा चुंबकीय क्षेत्र होगा। तो इसका
पहले हम अब बात करते हैं कि biot savort law का यहाँ पर आ, क्या डेरिवेशन है, उसे हम कैसे ज्ञात करेंगे। तो biot savort के नियमानुसार किसी धारावाही चालक के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र जब किसी चालक में विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो उसके चारों ओर एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। इसे हमने ओर्स्टेड के नियम में भी देखा था। तो सेम ओर्स्टेड के नियम का ध्यान रखते हुए हम यहाँ पर ये जानेंगे कि किसी धारावाही चालक के कारण कितना चुंबकीय क्षेत्र उसके आसपास उत्पन्न होता है। तो biot savort ने कई चालकों में यह एक्सपेरिमेंट करके देखा कि चुंबकीय क्षेत्र जब किसी चालक के चारों तरफ या आसपास ज्ञात करना हो तो उसके लिए क्या खास कंडीशन है, क्या शर्तें हैं। तो सबसे पहले किसी धारावाही चालक के जो स्मॉल एलिमेंट है यानी किसी छोटे से हिस्से में उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र का मान किन कारणों पर डिपेंड करता है वो इस प्रकार से हैं। जैसे नंबर वन कि चालक में प्रवाहित विद्युत धारा के अनुक्रमानुपाती होता है, यानी चुंबकीय क्षेत्र जो चालक में विद्युत धारा होती है उसके अनुक्रमानुपाती होता है। इसी तरह से चालक का जो एलिमेंट है उसकी जो लंबाई है उसके अनुक्रमानुपाती होता है, यानी चुंबकीय क्षेत्र चालक की लंबाई के अनुक्रमानुपाती होता है। चालक की लंबाई और किसी बिंदु को मिलाने वाली रेखा यानी जिस पर हमें चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना है उसके बीच बने कोण के साइन यानी ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन साइन के अनुक्रमानुपाती होता है। तथा जो चुंबकीय क्षेत्र है वो किसी बिंदु P से दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है।
अब हम यहाँ पर मान लेते हैं कि मान लीजिए कोई एक धारावाही चालक है और उसमें कोई करंट I flow हो रही है, यानी वहाँ पर जब आवेश फ्लो करते हैं तो वहाँ पर करंट I flow होती है, जो यहाँ पर ग्रीन मार्क से दिखाई दे रही है आपको। और कोई बिंदु P हमने चालक के सराउंडिंग में ली है और ये जो बिंदु हैं ये किसी भी दूरी से आर पर स्थित हैं जहाँ पर हमें चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना है। तो यहाँ पर हमने एक स्मॉल एलिमेंट लिया dl, उस dl element के कारण वहाँ पर कितना चुंबकीय क्षेत्र होगा, उस चुंबकीय क्षेत्र को ज्ञात करने के लिए हमने यहाँ पर आर्बिट्रेरी दो पॉइंट ले लिए, एक P या P dash, जहाँ पर हम उस स्मॉल एलिमेंट dl के कारण dB यानी कितना वहाँ पर मिनिमम मैग्नेटिक फील्ड होगा वो ज्ञात करेंगे। तो किसी भी धारावाही चालक में जब धारा प्रभावित होती है तो उसके चारों ओर एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है और इस चुंबकीय क्षेत्र को biot savort ने जो समझाया तो उस उनके अनुसार क्या हुआ कि जो चुंबकीय क्षेत्र है वो इस चालक में बहने वाली धारा के अनुक्रमानुपाती होगा। इसी तरह से जो इस धारावाही चालक में जो हमने स्मॉल एलिमेंट लिया dl, तो वो स्मॉल एलिमेंट से जो धारा प्रभावित होगी तो उस समय वहाँ पर जो चुंबकीय क्षेत्र होगा वह चुंबकीय क्षेत्र धारावाही चालक के स्मॉल एलिमेंट की लंबाई के अनुक्रमानुपाती होगा, यानी dB अनुक्रमानुपाती dl। इसी तरह से यह एलिमेंट की लंबाई यानी जो स्मॉल एलिमेंट की लंबाई dl है वह एलिमेंट को बिंदु P से मिलाने वाली रेखा के बीच बना कोण, यहाँ पर जो थीटा दिख रहा है उस थीटा की साइन के अनुक्रमानुपाती होगा, यानी कि dB directly proportional to sine of theta. इसी तरह से बिंदु P से एलिमेंट की जो दूरी है r, r दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, यानी चुंबकीय क्षेत्र जो होगा वो वन अपॉन are जो है आर का वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होगा। यानी हम इसे यहाँ पे ऐसे कह सकते हैं कि किसी बिंदु P की अवयव से दूरी आर के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, यानी dB व्युत्क्रमानुपाती है वन अपॉन are square के। तो यहाँ पर हमारे पास ये जो चारों इक्वेशन दिख रही हैं, इन चारों इक्वेशन को अगर हम एक साथ मिलाएँ तो मिलाने पर यह हो जाएगा dB समानुपाती है I D L sine theta upon R square के।
यानी कि अगर हम इस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का साइन हटाएँ तो dB is equal to हो गया mu naught upon four pi I D L sine theta upon R square के। यहाँ पर आपको ये जो संबंध है इसे कहते हैं biot savart का रूल या biot savart का नियम। और यहाँ पर हम ये मान के चलते हैं कि यदि चालक को, धारावाही चालक को हमने निर्वात या वायु में लिया है तो उस समय यह जो संबंध होगा वो हमारे पास dB बराबर mu naught upon four pi I D L sine theta upon R square के होगा। यहाँ पर जो mu naught upon four pi है उसका मान होगा ten power minus seven newton per ampere square. यहाँ पर म्यू नॉट जो होता है उसको हम बोलते हैं फ्री स्पेस परमिएबिलिटी, यानी निर्वात की चुंबकशीलता, और जिसका मान होता है four pi into ten power minus seven. तो ये मान आपको जनरली गिवन रहता है कांस्टेंट का मान, लेकिन फिर भी आपको ये याद होना चाहिए। एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूँ कि म्यू नॉट निर्वात की चुंबकशीलता है, यानी फ्री स्पेस की परमिएबिलिटी है। तो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि जो म्यू नॉट का मान है वो four pi into ten power seven के बराबर होता है। इसी तरह से हम यहाँ पर इसका वेक्टर नोटेशन भी लिख सकते हैं, यानी हम जो biot savart के नियमानुसार चुंबकीय क्षेत्र आया उसको हम यहाँ पर वेक्टर फॉर्म में भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, क्योंकि dl यहाँ पर एक वेक्टर एलिमेंट है और dB भी वेक्टर एलिमेंट है, तो r भी वेक्टर एलिमेंट है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं dB proportional to I D L into R upon R cube, यानी यहाँ पर जो हमारा यूनिट वेक्टर से r है तो उसको हम लिख सकते हैं r unit vector is equal to R upon R. तो उसका हम यहाँ पर वैल्यू रख लेंगे आर वेक्टर में, तो हमारे पास ये हो जाएगा dB is equal to mu naught upon four pi into I D L into R upon R cube. तो ये हमारा यहाँ पर biot savart का रूल हो गया है आ, कि हमारे पास ये पता चला कि जो dB है वो किसके समानुपाती है, विद्युत धारा के और उस एलिमेंट की लंबाई के, और एलिमेंट और जो वहाँ पर पॉइंट हमने लिया है P, उसके बीच बने कोण के, और ये व्युत्क्रमानुपाती है वन अपॉन are square के। फिर हमने दोनों को मिला लिया तो हमारे पास आ गया dB is equal to mu naught upon four pi I D L sine theta upon R square.
अब हम यहाँ पर कंपेयर कर लेते हैं निर्वात की चुंबकशीलता म्यू नॉट और निर्वात की विद्युतशीलता एप्सिलॉन not के बीच में क्या संबंध होगा। तो जैसे कि हम जानते हैं कि mu naught upon four pi is equal to ten raise power minus seven newton per ampere square होता है, ठीक है। इसी तरह से हम ये भी जानते हैं कूलाम के नियम में हमने पढ़ा था कि one upon four pi epsilon naught is equal to nine into ten raise power nine newton metre square per coulomb square होता है। तो इन दोनों इक्वेशंस को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर फोर पाई फोर पाई जो है वो आ, बिल्कुल कॉमन है, ऑलमोस्ट क्लोज है। तो हम इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व कर सकते हैं और हम ये देख सकते हैं कि अगर हमें म्यू नॉट और एप्सिलॉन not में संबंध निकालना है तो यहाँ पर हम जो हमारे पास पहली इक्वेशन है और दूसरी इक्वेशन है, इन दोनों को हम डिवीजन कर लेते हैं, यानी पहली वाली को हम दूसरी से भाग दे दें अगर, तो ये हमारे पास जो इक्वेशन होगी वो हो जाएगी mu naught epsilon naught is equal to ten raise power minus seven divided by nine into ten raise power nine, ठीक है। तो क्योंकि यहाँ पर फोर पाई कैंसिल आउट हो गया, दोनों तरफ इक्वल है, तो उस हिसाब से ये हो गया mu naught epsilon naught is equal to ten raise power minus seven divided by nine into ten raise power nine. अब हम यहाँ पर ये जानते हैं कि एक कूलाम आवेश वन एम्पियर पर सेकंड के होता है। तो अगर हम इस वैल्यू को ध्यान में रखें तो अगर एक कूलाम आवेश वन एम्पियर पर सेकंड है तो उस समय हमारे पास ये जो वैल्यू हो जाएगी mu naught epsilon naught is equal to one upon three into ten power eight का होल स्क्वायर हमने यहाँ पे कर दिया। तो यहाँ पर हमारे पास आ, इस वैल्यू को अगर हम ध्यान में रखते हुए आगे बढ़ेंगे तो ये हमारे पास क्या हो गया, mu naught epsilon naught is equal to one upon और three into ten power eight जो है ये निर्वात में प्रकाश की चाल के बराबर होता है, यानी three into ten power eight metre per second ये प्रकाश की चाल होती है। तो अगर हम इसको सी मान लें तो यहाँ पर हमारे पास जो इक्वेशन होगी वो वो क्या हो जाएगी, mu naught epsilon naught is equal to one upon C square, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर प्रकाश की चाल ज्ञात करना चाहें तो प्रकाश की चाल का जो मान आएगा वो हो गया c is equal to one upon under root mu naught epsilon naught. और ये जो c का मान आएगा यहाँ पर म्यू नॉट और एप्सिलॉन not का वैल्यू रखने पर, तो ये कितना आएगा, three into ten power eight metre per second. तो अब हम यहाँ पर कूलाम और biot savort law की तुलना कर लेते हैं कि दोनों में क्या क्लोज डिफरेंस है, तो इसको भी हम जान लेते हैं। तो जैसे कि हमें पता है कि कूलाम का नियम जो है वो विद्युत आवेशों के बीच लगने वाले स्थिर वैद्युत बल के बारे में जानकारी देता है, जबकि biot savort का जो नियम है वो विद्युत चुंबकत्व के अंतर्गत किसी विद्युत धारा के कारण किसी बिंदु पर धारावाही चालक के आसपास चुंबकीय क्षेत्र का मान बताता है, यानी उसको ज्ञात करता है। और यह नियम जो है एक सदिश राशि को व्यक्त करता है, जबकि जो कूलाम का नियम है उसे हम अदिश और सदिश रूप दोनों में व्यक्त कर सकते हैं। और दो बिंदु आवेशों के बीच लगने वाला जो अधिकतम विद्युत बल है वो आवेशों के गुणनफल के समानुपाती होता है और आवेशों के बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। जबकि जो biot savort law में जो सदिश राशि बी की है, यानी जो चुंबकीय क्षेत्र को हम सदिश राशि के रूप में लिखते हैं, तो वहाँ पर धारा का तो परिमाण लेते हैं, जबकि लंबाई और दूरी को हम एक पॉइंट से सदिश राशि के रूप में लेते हैं। तो इसको हम फॉर्मूले के रूप में भी देख लेते हैं कि F is equal to K Q one Q two upon R square होता है, जहाँ पर F जो है इलेक्ट्रिक फोर्स है, K जो है कूलम कांस्टेंट है, और Q1 Q2 वहाँ पर दो बिंदु आवेश हैं और R उन आवेशों के बीच की डिस्टेंस है। इसी तरह से जो हमने चुंबकीय क्षेत्र निकाला biot savort के लॉ से, वो हो गया mu naught upon four pi I D L sine theta upon R square. तो ये इनका कंपैरिजन हो गया है। तो आज हमने इस मॉड्यूल में, इस पार्ट में जो सीखा, सबसे पहले विद्युत धारा ले जाने वाले किसी तार या चालक के चारों ओर एक चुंबकीय क्षेत्र का मान क्या होता है। फिर हमने पढ़ा चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, जिसे हम ज्ञात कर सकते हैं एम्पियर स्विमिंग रूल से या राइट हैंड ग्रिप रूल से। और हमने फिर पढ़ा चुंबकीय क्षेत्र की दिशा और biot savort के नियम के द्वारा जो चुंबकीय क्षेत्र का मान आया उसका व्यंजक निकाला, उसका वेक्टर फॉर्म देखा।